हेलो दोस्तों, ज़ीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग अपने कूलर में जो Honeycomb Pad आते हैं इनको रिप्लेस करने वाले हैं। यहाँ पे मैं ये
पुराने Woodwool Pad जो हैं इनको निकाल दूंगा और इसके बाद हम यहाँ पे honeycomb pad जो हैं इनको रिप्लेस करेंगे। साथ ही हम यहाँ पे टेम्परेचर सेंसर से जो टेम्परेचर है उसको भी देखेंगे। पहले Woodwool Pad से क्या cooling हो रही है वो देखेंगे और बाद में honeycomb pad की cooling देखेंगे। ये honeycomb pad कागज़ से बना है।
इसे घास के स्थान पर लगाया जा सकता है और पंप का पानी इस पर गिरता है और यह हवा को ठंडा करने का काम करता है। इसे Honeycomb Pad जो है कहते हैं। दिखने में ये मधुमक्खी के छत्ते जैसा ही दिखता है और यह पैड अपनी मोटाई के हिसाब से मिलते हैं। तो यहाँ पे आप जो टेम्परेचर है वो देख पाएंगे। इस समय कमरे के बाहर का जो टेम्परेचर है वो 39 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो यहाँ पे हम अपने कूलर में जो Woodwool Pad है उसको निकालेंगे और उसके बाद ये honeycomb pad जो है इनको लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने बाहर का टेम्परेचर जो है वो तो देख लिया, अब हम रूम के अंदर का टेम्परेचर देखते हैं जहाँ पे ये कूलर जो है लगा है। और बाहर का टेम्परेचर जो है मैं फिर आपको दिखा देता हूँ, लगभग 39 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो यहाँ पे अंदर का टेम्परेचर जब हमारा कूलर जो है वो नहीं चल रहा है, ऐसी स्थिति में आप टेम्परेचर जो है देख पाएंगे। यहाँ पे जो टेम्परेचर सेंसर है वो लगा हुआ है और टेम्परेचर 34 डिग्री सेंटीग्रेड दिखा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको टेम्परेचर जो है अंदर कमरे का और बाहर का दोनों दिखा चुका हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे कूलर जो है वो चल नहीं रहा है, इस समय बंद है और ऐसी स्थिति में टेम्परेचर 34 डिग्री सेंटीग्रेड है। ये आप ध्यान रखिए, आगे एक्सपेरिमेंट हम करेंगे और पूरा प्रोसेस जो है वो भी आप समझ पाएंगे और आपको ये क्लियर होगा कि आपको जो honeycomb pad है वो लगाना है या नहीं लगाना है। तो यहाँ पे हमने अपना कूलर जो है उसको चालू कर दिया है और यहाँ पे आप टेम्परेचर जो है देख पाएंगे। यहाँ पे कूलर की मोटर जो है वो घूम रही है और टेम्परेचर सेंसर से हमें टेम्परेचर जो है वो दिखाई दे रहा है। लगभग 25 या 26 डिग्री सेंटीग्रेड के लगभग जो है टेम्परेचर रूम का हो चुका है। और ये मैं आपको लगभग 10 मिनट बाद की कंडीशन दिखा रहा हूँ। जब हमारा कूलर 10 मिनट तक चल जाता है उसके बाद का ये टेम्परेचर है। और सेंसर जो है बिल्कुल सामने लगा हुआ है कूलर की मोटर जहाँ हवा दे रही है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इसके Woodwool Pad में प्रॉपरली पानी जो है वो आ रहा है और पूरा Woodwool Pad जो है वो गीला है। तो यहाँ पे पिछले साल मैंने इसको रिप्लेस किया था जो ये Woodwool Pad थे, और अभी मैंने सोचा कि इसको चेंज करें। फिर मेरे दिमाग में आइडिया आया कि इसको honeycomb pad के साथ रिप्लेस करके पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कूलर जो है ये प्रॉपरली हमारा वर्क कर रहा है और अच्छी खासी ठंडक जो है वो भी दे रहा है। अगर हम इसमें Woodwool Pad बदल देंगे तो काफ़ी अच्छी ठंडक जो है वो हमको मिलने लगेगी। तो इस तरीके से आपने जो टेम्परेचर है अंदर का और बाहर का वो भी देखा और विदाउट cooling यानी कूलर को बगैर चलाए और कूलर चलाने के बाद की कंडीशन जो है वो आपको समझ में आई होगी। तो चलिए अब हम honeycomb pad जो है वो अपने कूलर में लगाएंगे। यहाँ पे मैंने प्लग आउट कर दिया है कूलर को और इसके बाद इसके बैक पैनल को हम खोल लेते हैं। यहाँ पे मैं इसका बैक पैनल जो है इसको निकालने वाला हूँ और इसमें Honeycomb Pad जो है वो हम लगाएंगे। तो इस तरीके से मैं इसका बैक साइड का जो पैनल है उसको निकाल लेता हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसका जो पैनल है बैक साइड का उसमें Wood Wool Pad लगा हुआ है और यहाँ पे आप देख पाएंगे काफ़ी सारी गंदगी जो है यहाँ पे Wood Wool Pad में आ जाती है, क्योंकि इसमें धूल जो है वो अंदर को जब खिंचती है और वो पानी के संपर्क में आती है तो ऐसी कंडीशन में इसमें कुछ समय बाद जो हमारे Wood Wool Pad हैं वो ख़राब हो जाते हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे दोनों साइड के Wood Wool Pad जो हैं इनको भी हम honeycomb pad के साथ रिप्लेस करेंगे और ये पूरा प्रोसेस जो है आप देखेंगे तो आप खुद से ये जो है कर सकते हैं। यहाँ पे चलिए हम जो बैक साइड का पैनल है इसका, इसकी Wood Wool Pad को निकाल लेते हैं और इसके बाद इसमें honeycomb pad जो है उसको लगाएंगे। तो यहाँ पे प्रोसेस जो है वो अलग-अलग हो सकता है। इसके साइड में आप देख पा रहे हैं एक जालीनुमा प्लास्टिक का ये पार्ट लगा है, इसको हम निकाल देंगे। इसी के सहारे Wood Wool Pad जो है वो हमारे पैनल के साथ अटैच रहता है। तो इस तरीके से हमने इसके बैक साइड का जो प्लास्टिक का जाली है इसको निकाल दिया। ये सपोर्ट के लिए है Wood Wool Pad के, और यहाँ पे आप देखेंगे अच्छा खासा सपोर्ट जो है ये हमारे Wood Wool Pad को देता है और इसको हमने रिमूव किया है। इसके बाद आप यहाँ पे Wood Wool Pad जो है इसको देख पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये काफ़ी मोटे साइज़ में आप इस Wood Wool Pad को देख पाएंगे और ये जो Wood Wool Pad है ये बहुत अच्छा काम कर रहा था और अभी इसमें काफ़ी दिन हो गए थे इसलिए इसमें काफ़ी सारी डस्ट जो है वो जमा हो गई थी और ख़राब हो गया था। यहाँ पे आप देख पाएंगे इसके बैक साइड का पैनल जो है इसमें भी काफ़ी सारी गंदगी है और इसको हमें सबसे पहले प्रॉपरली साफ़ करना होगा। तो यहाँ पे इसको साफ़ करना ज़रूरी है। अगर आप Wood Wool Pad चेंज कर रहे हैं तो यहाँ पे होल्स जो है इनको भी आप जो है साफ़ कर लें और इस बैक साइड जो पैनल है इसको हम प्रॉपरली साफ़ करने के बाद ही इसमें honeycomb pad जो है उसका installation करेंगे। तो यहाँ पे इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है कि Wood Wool Pad बदलने से पहले आपको इसकी सफाई करनी है। तो यहाँ पे हमने इसकी सफाई जो है लगभग कर ली है, काफ़ी कुछ मैंने साफ़ कर दिया है इसको। और इसके बाद अब हम इसके साइज़ का जो honeycomb pad है उसको कट करेंगे। यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई जो है उसका ध्यान देंगे और उसी के अनुसार हम honeycomb pad को कट करेंगे। तो यहाँ पे लंबाई और चौड़ाई को हम सही तरीके से मेज़र कर पाएँ, इसलिए मैंने जो ये फिटिंग पाइप्स आते हैं पीवीसी वाले इसको लिया है और यहीं पे मैं मार्कर से जो है यहाँ पे साइन बना दूंगा। आप देख पाएंगे एक साइन हमने ये बनाया है और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि इस तरीके से मैं यहाँ पे लिख दूंगा कि ये हमारे जो पैनल की लंबाई है और यहाँ पे इस तरीके से ये क्लियर रहेगा कि हमारी ये लंबाई है। और इसके बाद चौड़ाई जो है पैनल की वो भी हम नापेंगे। आप इस तरीके से बिल्कुल क्लियरली लंबाई चौड़ाई जो है उसको नाप पाएंगे, जिससे कि आपको honeycomb pad को सही साइज़ में कट करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने चौड़ाई जो है उसको भी नाप लिया है और इस तरीके से मैं यहाँ पे चौड़ाई भी लिख देता हूँ जिससे कि सारी चीज़ क्लियर रहे। तो यहाँ पे इस तरीके से हमने चौड़ाई और लंबाई जो है Honeycomb Pad किस साइज़ में काटना है उसके लिए यहाँ पे जो है स्ट्रिप पे लिख दिया है। ये जो पीवीसी फिटिंग पाइप की स्ट्रिप है इस पर लिख दिया है। और इसके बाद अब हम जो Honeycomb Pad है उसमें जो है इंडिकेशन बना लेंगे, जहाँ तक हमें कट करना है उतना जो है मेज़रमेंट कर पाएंगे। यहाँ पे इस तरह की मैं चाकू जो है जिसमें आप देख पा रहे हैं दांते होते हैं, इस तरह की चाकू को हम इस्तेमाल करेंगे और अच्छी शार्पनेस होनी चाहिए। और यहाँ पे अब हम लंबाई और चौड़ाई जो है इसको यहाँ पे Honeycomb Pad पे जो है मार्कर से साइन बना लेंगे और इसके बाद इसको कट करेंगे। तो चलिए मैं साइन जो है यहाँ पे बना लेता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। पहले मैं लंबाई जो है उसका साइन बना लेता हूँ यहाँ पे और फिर मैं इसमें चौड़ाई का जो साइन है वो बना लूँगा। फिर इसके बाद हम इसको कट करेंगे। यहाँ पे लंबाई का साइन जो है वो मैंने बना लिया है। इसी तरीके से अब हम चौड़ाई का साइन जो है वो बना लेंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं चौड़ाई का जो साइन यानी निशान यहाँ पे Honeycomb Pad में बना लेता हूँ। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि जो Honeycomb Pad है इसमें आप देखेंगे जो सीधी स्ट्रिप्स दिख रही हैं हमको, ये हमारी ऊपर से नीचे को रहनी चाहिए। इसको गलत डायरेक्शन में आपको नहीं लगाना है। आप आगे देख पाएंगे सही डायरेक्शन जो है वो क्या होता है। चलिए इसको हम कट करते हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे जो लंबाई का साइन हमने बनाया था वैसे ही हम इसको हनी पैड को कट कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम जो है ध्यानपूर्वक इसको कट कर लेते हैं। आपको ध्यान देना है कि आप इसको सही तरीके से कट करें। इसकी कटिंग के समय आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, जल्दबाजी में कोई काम ना करें, क्योंकि ये काफ़ी महंगे आते हैं Honeycomb Pad. तो यहाँ पे आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैं इस दांतेदार चाकू से इसको बड़ी आसानी से काट पा रहा हूँ। तो इसी तरीके से आप जो चाकू है वो ले सकते हैं जिससे कि आप आसानी से इसको कट कर पाएँ। और यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं प्रॉपर तरीके से जो है जो मैंने साइन बनाए हैं उन्हीं के हिसाब से इसको कट कर रहा हूँ और बड़े ही आराम से हमें इसे कट कर लेना है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे ये मैंने पूरा जो है जो इंडिकेशन बनाया था उसके हिसाब से कट कर दिया है। यहाँ पे लंबाई जो है वो हमने जो है इसकी उसके अनुसार Honeycomb Pad को कट कर दिया है। अब इसकी चौड़ाई के अनुसार इसको कट करेंगे। जो बैक पैनल है यही पैनल सबसे बड़ा होता है cooler में। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे अब हम इस तरीके से जो हमने निशान बनाए हैं उनके अनुसार Honeycomb Pad को कट कर रहे हैं और इस चाकू से बड़ी आसानी से हम ये जो कटिंग है इसको कर पा रहे हैं। क्योंकि ये एक तरह का पेपर होता है तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि कटिंग के समय जो है सही तरीके से आपको इसको कट करना है, ये ख़राब ना हो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया है। और यहाँ पे जो honeycomb pad हमारा बैक पैनल में लगेगा उसको हमने कंप्लीट कर लिया है और अब हम इसको बैक पैनल में लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि पैनल में किस तरीके से लगाना है, यहाँ पे आपको ध्यान देना है। Honeycomb pad में जो ये आप सीधी-सीधी नालीनुमा संरचनाएं देख रहे हैं, इसको आपको ऊपर से नीचे की तरफ रखना है। यहाँ पे आपको इस चीज़ का विशेष ध्यान देना है और इसको आप बिल्कुल इस तरीके से काटें कि ये आपके cooler के बैक पैनल में जहाँ पे आप इसको लगाएं, जिस भी पैनल में, उसमें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से फिट हो जाए, कहीं भी गैपिंग वगैरह नहीं रहनी चाहिए। तो इस चीज़ का भी आपको विशेष ध्यान देना है। यहाँ पे इस पैनल में हमने इसको फिट कर लिया। यहाँ पे मुझे इसको बांधने की ज़रूरत नहीं, नहीं आप इसको नायलॉन के धागे से बांध सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये प्रॉपरली फिट हो गया है। और इस तरीके से बैक पैनल जो है इसको हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इसी तरीके से हम इसके जो अगल-बगल के पैनल हैं उनको भी कंप्लीट कर लेंगे। तो प्रोसेस जो है बिल्कुल सिंपल सा है। अब हमें फिर से लंबाई और चौड़ाई नापनी होगी दूसरे पैनल की। और ये पैनल जो है हमारा कंप्लीट हो गया है और इसको हम रख देते हैं और जो अगल-बगल के पैनल हैं उनको भी जो है निकाल लेते हैं और उनकी साइज़ को मेज़र करेंगे। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये साइड का पैनल है और इसको भी हम अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने इसको साफ़ कर लिया है और अब मैं इसकी लंबाई और चौड़ाई जो है उसको मेज़र करूँगा। तो यहाँ पे हो सकता है इसकी लंबाई और चौड़ाई अलग हो, आप देख पाएंगे यहाँ पे निश्चित रूप से इसकी लंबाई जो है वो पहले की तुलना में कुछ ज़्यादा है। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है, नहीं तो आप पहले से ही लंबाई जो है एक मान के कट कर लें। तो यहाँ पे मैंने दूसरे कलर का मार्कर जो है उसको लिया है और मैंने लंबाई जो है उसको इंडिकेट कर दिया इस स्ट्रिप में। इसी तरीके से हम चौड़ाई को भी इंडिकेट कर देंगे और यहाँ पे चौड़ाई जो है लिख भी देंगे जिससे कि बिल्कुल हमें कंफर्म रहे। और यहाँ पे रेड मार्कर का मैंने प्रयोग किया है कि कन्फ्यूजन ना रहे और पुरानी जो हमने कटिंग की थी उसकी लंबाई चौड़ाई को हम कट कर देते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो अब हमने साइड के पैनल जो हैं उनकी लंबाई ये रखनी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पहले वाले से थोड़ी सी ज़्यादा है और चौड़ाई जो है ये काफ़ी कम है पहले वाले की तुलना में। तो इस तरीके से अब हमें इस लेंथ में honeycomb pad जो है उनको कट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पे जल्दी से ये पूरा प्रोसेस जो है इसको कंप्लीट कर लेता हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और यहाँ पे मैं इसे जो है साइड पैनल में फिट कर देता हूँ। इसके बाद हम दूसरे साइड का पैनल जो है उसमें भी honeycomb pad को कट करके और फिट करेंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बिल्कुल सही साइज़ में मैंने कट किया है।
जिससे कि अगल बगल से कहीं से एयर जो है वो पास ना हो और इस Honeycomb Pad के अंदर से ही एयर जो है वो पास हो, जिससे कि हमें मैक्सिमम cooling जो है वो मिल सके। तो इस तरीके से मैंने Honeycomb Pad जो है इस साइड पैनल में फिट कर दिया है। अब इसके अलावा जो दूसरा साइड पैनल जो हमारा बचा है उसमें भी हम इसी तरीके से Honeycomb Pad को फिट करेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस जो है आप देख पा रहे हैं, बड़ी आसानी से आप इसको कर पाएंगे। और यहाँ पे मुझे इसे बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये भी प्रॉपरली इसमें फिट हो चुका है, तो यहाँ पे हमें इसे बांधना नहीं है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे दूसरे साइड का पैनल जो है ये है और इसकी लंबाई चौड़ाई जो है वो सेम है। फिर भी आप एक बार कंफर्म ज़रूर कर लें कि लंबाई चौड़ाई जो है वो सेम है या नहीं है। तो इसको मैंने साफ़ कर लिया। यहाँ पे मैं कंफर्म कर लेता हूँ कि इसकी चौड़ाई जो है पहले की तरह है और लंबाई भी इसकी पहले की तरह है। तो हमें बिल्कुल यही साइज़ का एक और Honeycomb Pad जो है उसको कट करना है और उसके बाद हम इस पैनल को जो है पहले की तरह जैसे पहले पैनल को हमने कंप्लीट किया उसी तरह कंप्लीट कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक और Honeycomb Pad जो है इसको लिया है, इसको सेम साइज़ में मैं कट कर लेता हूँ जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसको भी हम जो है पहले की तरह एडजस्ट कर देंगे। यहाँ पे मैंने जो है ये पैनल भी कंप्लीट कर लिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं प्रॉपरली ये भी फिट हो गया। मैं इसे भी बांधने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बड़ी आसानी से ये जो है हमारे पैनल्स में फिट हो गया है। और इसके बाद अब हमारा पूरा जो Honeycomb Pad है वो कंप्लीट हो चुका है cooler में फिट होने के लिए। और यहाँ पे मैंने साइड के पैनल जो है इनको फिट कर दिया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे स्क्रू लगे थे, इनको हमने अनस्क्रू किया था, जिसके बाद हम इसको निकाल पाए थे। नीचे साइड दो स्क्रू लगे हुए हैं इस पैनल में, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, और इसी तरीके से ऊपर साइड भी दो स्क्रू लगे हैं। तो यहाँ पे नीचे साइड के आप स्क्रू देख पा रहे हैं, इस साइड भी दो स्क्रू लगे हैं। दोनों साइड के पैनल में दो दो स्क्रू नीचे और दो दो स्क्रू ऊपर लगे हुए थे। यहाँ पे आप देख पाएंगे ऊपर साइड में यहाँ पे एक स्क्रू दिख रहा है, ऐसा ही स्क्रू उस साइड भी लगा हुआ है। तो यहाँ पे इस साइड भी इसी तरीके से स्क्रू जो है दो लगे हुए हैं, एक इस साइड और एक उस साइड। तो यहाँ पे Honeycomb Pad जो है हमारे जो साइड के पैनल्स हैं इनमें लग चुका है और बैक पैनल जो है उसमें भी हमने कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे मैं आपको साइड से इसका व्यू जो है वो दिखा देता हूँ, कुछ इस तरीके से ये दिख रहा है। और अभी हम इसकी टेस्टिंग जो है वो करेंगे, जिसके बाद हम इसका टेम्परेचर जो है कितना ये cooling दे रहा है वो देख पाएंगे। तो चलिए अब हम इसके बैक साइड का पैनल जो है उसको भी लगा देते हैं और इसके बाद हम जो टेस्टिंग है वो करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये पुराने हमारे Woodwool Pad हैं जो कि काफ़ी गंदे थे, इसमें काफ़ी सारी गंदगी थी, मिट्टी जो है पानी के संपर्क में आके काफ़ी सारी मिट्टी जो है वो धीरे धीरे कीचड़ की तरह जो है इसमें रूप ले लेती है और काफ़ी ज़्यादा गंदगी और बैक्टीरिया वगैरह इसमें फंगस वगैरह पनपते हैं। तो यहाँ पे अब हम Honeycomb Pad के रूप में अपने cooler को अपडेट कर चुके हैं और यहाँ पे इस तरीके से आप जो है अपने cooler को भी अपडेट कर सकते हैं। आगे आप देखेंगे कि क्या ये कारगर है या नहीं है, उसके बाद ही आप ये प्रोसेस जो है इसको करें। यहाँ पे आप देख पाएंगे बैक पैनल मैंने लगा दिया है और इस तरीके से अभी जो है cooler चालू नहीं किया है, अभी हम cooler को चालू करेंगे तब आप देख पाएंगे। यहाँ पे प्रॉपर तरीके से honeycomb pad को हमने cooler में एडजस्ट किया है, जिसके बाद हम अब आगे इसको टेस्ट करने वाले। यहाँ पे आप देख पाएंगे पानी जो है इसमें फ्लो हो रहा है honeycomb pad में और cooler मैंने चालू कर दिया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे, आपको शायद पानी जो है चलता हुआ दिखाई दे honeycomb pad पे, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से honeycomb pad जो है पूरी तरीके से गीला हो चुका है और अभी हम इसको लगभग 10 मिनट चला के रखेंगे, उसके बाद टेम्परेचर जो है वो लेंगे, रूम के अंदर का टेम्परेचर जो है वो क्या होता है वो हम देख पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं लगभग 29 डिग्री सेंटीग्रेड जो है टेम्परेचर दिखा रहा है। लगभग 10 मिनट हमारा cooler जो है ये चल चुका है कमरे में और यहाँ पे सेंसर जो है आप देख पाएंगे यहाँ पे लगा हुआ है। और ये जो है Woodwool Pad जो कि हमारे पुराने भी हो गए थे उसकी अपेक्षा भी कम cooling देता है। तो यहाँ पे honeycomb pad जो है ये उतना अच्छा cooling नहीं देता है, ये बात जो है सच है। यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच मोटाई वाले honeycomb pad का प्रयोग किया था, आप इससे ज़्यादा मोटाई वाला honeycomb pad वो भी ले सकते हैं। यहाँ पे cooler जो है Woodwool वाले पैड यानी घास वाले पैड जो हैं उनकी अपेक्षा जो है कम ठंडक यहाँ पे दे रहा है। तो इस चीज़ को आप जो है समझ सकते हैं। यहाँ पे मैंने टेम्परेचर सेंसर में सारी चीज़ें जो है आपको जो है मल्टीमीटर में दिखा दी हैं कि क्या cooling जो है अब हो रही है। 29 डिग्री सेंटीग्रेड जो है वो टेम्परेचर इस समय है, जबकि हमारा अंदर का फ़ैन जो है पहले की तरह ही रोटेट हो रहा है। तो यहाँ पे ये honeycomb pad जो है उतने अच्छे काम नहीं करते हैं, जबकि मैंने काफ़ी अच्छी क्वालिटी का honeycomb pad जो है उसका इस्तेमाल किया है। हालांकि honeycomb pad की मैंने कुछ चौड़ाई जो है वो कम ली है, अगर दो इंच लेता तो और भी अच्छा रिजल्ट मिल सकता था। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो जो है आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.